हमेशा ही अपने शान्त और सरल स्वाभाव के लिए पहच्चा आने जवाने वाले उर्जा मंत्री प्रद्यम्न सेहिं तोमर का सोंपार को अलग ही रूप देखने को मिला यहां ग्वालियार विधान सभा में निरिक्षन के दोरान उर्जा मंत्री प्रद्यम्न सेहिं तोमर ने पबलिक के बीच में नगर निगम के अपरायोक्त को कड़ी फटकार लगाए गए दरसल हुआ यू कि उर्जामंत्री प्रद्यूम्न सेहित तोमर सोमवार को अपनी ग्वालियार विधान सभा के रेशम मिल इलाके में पहुचे थे यहां उर्जामंत्री इलाके की साफ सफाई के व्यवस्था का जैसा भी ले रहे थे तभी उन्होंने एक बात्रूम को गंदा देखा उर्जामंत्री का पारा गंदिगी देखते ही चड़ गया उन्होंने पब्लिक के बीच ही नगर निगम के अपर आयुक्त संजय महता को कड़े शब्दों में फचकार लगाए काफी गुस्से भरे लहजे में उर्जामंत्री प्रद्यम्न सेहतोमर ने कहा कि मैं आपको दो बार बता चुका हूँ तीसरी बार नहीं बताऊंगा बात्रूम साफ होना चाहिए इस के साथ ही उन्होंने कहा कि मैं हर तरह से सक्षम हूँ उर्जा मंत्री के ये तेवर देखकर हर कोई हैरान रह गया क्योंकि अब तक उर्जा मंत्री प्रद्यम्न सेह तोमर बहुती शांत स्वाभाव में नजर आते थे लेकिन सोमवार को उर्जा मंत्री का इतना आक्रोश देखकर हर कोई सन रह गया टाइम एट मधिप्रदेश के लिए ग्वालियर से ब्यूर रेपोर्ट हमेशा ही अपने शान्त और सरल स्वाभाव के लिए पहच्चा आने ज़ाने वाले उर्जा मंत्री प्रद्यम्न्यस सहिं तोमर का सोंपार को अलग ही रूप देखने को मिला यहाँ ग्वालियर विधान सभा में निरिक्षन के दौरान उर्जा मंत्री प्रद्यम्न सहिं तोमर ने पब्लिक के बीच में नगरनिगम के अपरायोकत को कड़ी फटका लगए काफी गुसे भरी लहजे में उर्जा मंत्री द्वारा यह फटकार लगाए गए दरसल हुआ यू कि उर्जामंत्री प्रद्यूम्न सेहित तोमर सोमवार को अपनी ग्वालियार विधान सभा के रेशम मिल इलाके में पहुचे थे यहां उर्जामंत्री इलाके की साफ सफाई के व्यवस्था का जैसा भी ले रहे थे तभी उन्होंने एक बात्रूम को गंदा देखा उर्जामंत्री का पारा गंदिगी देखते ही चड़ गया उन्होंने पब्लिक के बीच ही नगर निगम के अपर आयुक्त संजय महता को कड़े शब्दों में फचकार लगाए काफी गुस्से भरे लहजे में उर्जामंत्री प्रद्यम्न सेह तोमर ने कहा कि मैं आपको दो बार बता चुका हूँ तीसरी बार नहीं बताऊंगा बात्रूम साफ होना चाहिए इसके साथ ही उन्होंने कहा कि मैं हर तरह से सक्षम हूँ उर्जा मंत्री के ये तेवर देखकर हर कोई हैरान रह गया क्योंकि अब तक उर्जा मंत्री प्रद्यम्न सेंतोमर बहुती शांत स्वाभाव में नजर आते थे लेकिन सोमवार को उर्जा मंत्री का इतना आक्रोश देखकर हर कोई सन रह गया टाइमेट मधिप्रदेश के लिए ग्वालियर से ब्यूरो रेपोर्ट